बोस्तो आप सभी ने ये तो जरूर सुना होगा कि यहाँ पर क्रिप्टो हो चाए कोई भी ट्रेडिंग मार्किट हो वहाँ पर 90% लोग पैसा गवाते हैं और 10% यहाँ पर सिर्फ पैसा कमा पाते हैं और वो लोग यहाँ पर कौन से होते हैं 10% क्या यहाँ पर आप उस 10% की सिर्णी में आ सकते हैं किस तरह से वो टेक्निक काम करती है कोई इतना बड़ा रॉक्ट साइंस यहाँ पर नहीं है अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट देख लिया तो गारंटी से मैं आप सभी को बता सकता हो कि यहाँ पर आप बहुत कुछ सीखने वाले हैं और किस तरह आप उन 10% की सिर्णी में जा करकetic क खड़े हो सकते हैं कि आप यहाँ पर चाहे क्रिप्ट की मार्केट हो चाहे आप किसी भी मार्केट में हहाँ पर काम करते होंगे तो DEFEINITY escortly आप यहां से पैसा कमाकर के लेकर जाने वाली हैं मैंने अपने पीछे यहां पर कनी एक चार्ट से आपर ड्रौ किया है जोगिंगर थो इंदिली आपको बताएगा कि किस तरह से जो वीग वेल्स होते हैं जो इस्टुशन होते हैं वह यहां पर आपसा को वहाँ पर फसाते हैं आपके माइंड आपकी साइकलोजी के साथ में वहाँ पर खेलते हैं और दीरे दीरे आप वहाँ से मार्किट से एक्जिट कर देते हैं और फिर आप यहाँ पर एंड में यह कहते हैं कि यार क्रिप्टो मार्किट में यहाँ पर स्कैम होता है लोग यह मुझे पता चलता रहता है कि मेरी वीडियो लगातार आप तक पहुंच रही है नहीं पहुंच रही है कुछ आपको समझ में आ रहा है अगर आपको कुछ यहां पर समझ में आया या तो मार्किट में कुछ अपना रिव्यू देना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में कम जाता है और फिलाल की जो मार्किट यहां पर चल रही है आप उसे बिएरिश ही कह सकते हैं क्योंकि मार्किट ने यहां पर सत्तर हजार को टेच्च करके 49,000 डॉलर का मार्क यहां पर टेच्च किया फिलाल की समय पर 58,000 डॉलर पर 58,800 पर Bitcoin यहाँ पर trade कर रहा है सभी को उम्मीद है, सभी को पता है कि आने वाले समय में Bull Run आएगा लेकिन यहाँ पर Bull Run से पहले एक जटका तरड़ा जटका यहाँ पर Bitcoin ने दिया और Bitcoin के साथ में Alt Coin ने जितने भी लोग यहाँ पर crypto market में है, वो 70-80% अपना portfolio डाउन करके बैठे हैं और वो इसी hope में है कि यहाँ पर Bull Run में अच्छा पैसा कमा पाएंगे लेकिन बहुत से लोग ऐसे भी होंगे कि जो कि यहाँ पर नए आये हैं और उन्हें नहीं पता कि किस तरह से यहाँ पर काम करना होता है और कैसे आपको यहाँ पर survive करना है तो भाई यह वीडियो आप सभी के लिए है अब यह चार्ट दोस्तों मैंने आप सभी को बता है कि मान लीजी आपने इस price पर यहाँ पर entry ली है, जो कि यहाँ पर आपको buying price के बाद में होता क्या है कि जो big whales है यहाँ institution है वो market को यहाँ पर dump करते है market dump होता है, अलका सा दोस्तों यहाँ से recover करता है, तो हमें लगता है कि market recover हो रही है, लेकिन फिर दोबारा से manipulate करके, नीचे यहाँ पर gate दिया जाता है, और वो जबरदस्ती gate दिया जाता है, आप सभी ध्यान रखिएगा, ऐसा कुछ नहीं है, कि market को गिराया जाता है ताकि जितने भी हैं पर panic sellers होते हैं वो market को छोड़ करके चले जाएं और वहाँ पर लगभग जो कि आंकड़ा निकल करके आता कि 40% लोग इस तरह के trap में ही फस जाते हैं यानि कि पहला ही जटका वो यहाँ पर नहीं जील पाते और वो market को छोड़ करके चले जाते हैं जिसमें कि लगभग 40% का panic seller एक बहुत बड़ा एक ये आंकड़ा निकल करके आता कि वहीं 40% लोग यहीं पर बाहर चले जाते हैं इसके बाद में कुछ दिनों के बाद में दोस्तों आप सभी ने ये देखा होगा और current की market का ये बहुत बहतरीन example है जो कि आपको ये जरूर पता होगा व्योंकि bitcoin 70,000, 72,000 डॉलर से 49,000 डॉलर पर जब चला गया था आपसे लगबग हफता 10 दिन पहले तो तमाम जगह पर negativity थी का bitcoin यहाँ पर 49,000 को भी cross करेगा और नीचे ही जाने वाला है 44,000 डॉलर जाएगा 40,000 डॉलर जागा अनकी market में इतनी negativity यहाँ पर आ गई थी side wave में चलने के बाद में दोबारा से यहाँ पर market को गिराया जाएगा भाई bitcoin गिरेगा नहीं लेकिन bitcoin को यहाँ पर गिराया जाएगा ताकि bitcoin को अगर वो गिराएंगे दोबारा से 30% और यहाँ पर जिसके पास में patience नहीं है वो जो खिलाड़ी यहाँ पर करनते हैं कि भाई हम मार्केट से ले करके पैसा खरीद करके पैसा बना करके जाएंगे और यहाँ पर वो 30% जो लोग होते हैं जिनके पास में patience नहीं होता है और वह भी panic selling में करके कि वो देखते हैं कि यार मैंने यहाँ पर यह 40% का जो आकड़ा था यह 40% का जो ratio था वो तो मैंने यहाँ पर recover कर लिया आने कि जो मेरा एक लाग रुपे था अगर मेरा वहाँ पर 40-50,000 रुपे बचा है फिलाल के समय पर लेकिन वो फिर यह सोचते हैं कि जब market थोड़ा सा ऊपर जाती है कि market यहां से recover करेगी लेकिन दोबारा से market को गिरा दिया जाता है अब दोबारा से market को जब गिराया जाता है तो आप वो सोचने कि आप दोबारा से ऐसा ना हो कि market यहां जो price range है इसको भी तोड़ करके नीचे चला जाए और यहां पर मेरा 40 तो चाहते हैं कि जो छोटे-छोटी मचली है और जितना पैसा वो लगाते हैं चाहे 10 जार, 20 जार, 1 लाग, 50 जार जो भी लगाते हैं वो market को यहां से दे करके जाए और वो इसी तरह से होता है यहां पर देने के बाद में market को दोबारा से यहां पर ऊपर की तरफ ले जाया बसते हैं सिर्फ यहां पर 30% लोग, अब यहां पर वो 30% लोग होते हैं उनमें से जब यह देखते हैं कि भाई, price तो काफी अच्छा चला गया है और क्योंकि उन्होंने वो dip देखे हैं दो बार, market के वो dip देख चुके हैं, हो सकता है उन्हें एक साल हुआ हो, हो सकता है उन कासा dip देते हैं और फिर उसके बाद में और उपर ले जा जाता है, लोगों को फिर यह लगता है कि यार अब तो यहां से पैसा बनने की मेरी बारी आ गई है, हो सकता है कि यहां से rally आना स्टार्ट हो जाएं, कि जो बाते हम यहां पर करते हैं, और जो alt coins हैं या bitcoin हैं, वहां पर अब सब कुछ छोड़ चाड़ करके बहुत उपड़ जाने वाला, लेकिन उसी के बाद में दोबारा से market के sentiment ऐसे बना दी जाते हैं कि market में sudden dump वहां पर दे दिया जाता है, sudden dump देने के बाद में लोगों के मन में यही आता है कि यार, मैंने 40% वाला, यानि कि यह वाला ज जो crash है, यह भी देखा है, जहां से 30% वाला जो crash है, जिससे कि यहां पर काफी लोग यहां से market से entry हुए थे, liquidate हुए थे, लेकिन आब वो यह सोचते हैं कि यार, अब मैं यहां से अपना पैसा जो है, अब यही पर बेच देता हूँ, जो 20% लोग है, वो भी यहां पर फिर जा भी रहा है, तो उन्हें लगता है कि दोबारा से कहीं यह वाली position ना जाए, या दोबारा से फिर यह वाली position ना जाए, कि हम यहां पर आकर के खड़े ना हो जाए, हमारा लगाया हुआ, एक लाक रुपे ऐसा ना हो कि दोबारा से हमारा 20-30-50,000 रुपे ही हमें बाकी द जाते हैं, और दोस्तों उसके बाद में बारी आती है, जो कि 10% लोग यहां पर बसते हैं, या उन्हें थोड़ा सा यह experience हो जाता है, कि mind को control करके वो बैठे है, कि यहां पर चाए market कितना ही क्यों ना किट जाए, लेकिन यहां पर मैं निकलूँगा, तो पैसा कमाकर निकलू और वो जो 10% लोग बसते हैं वो यहांपर जो rally यानि bull run जो कहा जाता असली में उसको यहांपर enjoy करते हैं और वो 10% लोग ही कहे जाते हैं कि यहांपर millennia बनके निकलते हैं तो इस तरह से आपके और जो normally है हमारे साथ में हैं पर psychology के साथ में जो big whales institution होते हैं जो बड़ी मश्री होते हैं वो यहांपर खेलती हैं और हम जितने भी लोग होते हैं जो कि हैंपर छोटी trading करते हैं और जो लोग सोचते हैं कि यहांसे किस तरह से थोड़ा सा बड़ा पैसा जाए शुरुवात में इसी तरह से यहां पर लोगों को फसाया जाता है यह चार्ट यह वीडियो आप सभी को समझाने और बताने के लिए फिलाल के समय के लिए बहुत प्योगी रहेगा कारगर रहेगा अगर आपको कुछ यहां से देखने को समझने को और अगर आपका हो आउसला यहां से कुछ मजबूत हुआ हो तो बाई बताईएगा जरूर कमेंट में आप कमेंट कर सकते हैं वीडियो को ज्यादे से ज्यादा लाइक करके शेर भी कर दीजेगा ताकि ऐसी ही यूसफुल वीडियो बखवास हमारे चैनल पर आपको देखने को नहीं मिलेगी यूसफुल वीडियो आपको देखने को मिलेगी और बताईए कि यहां पर अगर बुल रन आएगा तो बुल रन में आपको किस तरह से यहां पर फिर काम करना होता है अगर आप वो सेकिंड पार देखना चाहते हैं ताकि अच्छा कंटेंट आपको यहां पर मिले और आप लोग यहां पर सिर्फ पांच अच्छे और कोईन या दस अच्छे और कोईन उनमें ही यहां पर फिर फस करके न रह जाएं और लोग आपको यहां से बेवकूफ ना बनाने पाएं वीडियो को जाए ज्यादा लाइक शेर कीजीगा और टेलिग्राम को आप जरूर जोएन क लिजीगा फिर में लेंगे नेक्स वीडियो में नेक्स अब्रेट के साथ थांक यू वाव गूद दे